जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे और आप सभी को जो वीडियो टेस्ट सीरीज, जो टेस्ट आपको प्रोवाइड किए जाते हैं डेली, आप उन्हें अच्छे से प्रिपेयर कर रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो आपके लिए हम नेक्स्ट टेस्ट आपका कंप्यूटर बेस्ड आपके लिए लेके आ गए हैं, जिसमें कि आपके लिए स्पीड के साथ हम सभी क्वेश्चंस को करने का प्रयास करेंगे, क्योंकि लास्ट रिवीजन है आप सभी के लिए और लास्ट आपके लिए जितनी चीज़ें आप सभी रिवाइज कर पाएंगे वो आपको ज़्यादा टाइम तक याद रहेंगे। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो इसी के साथ हम जितने भी क्वेश्चन करेंगे, इन सभी क्वेश्चंस को आपको करने के बाद करना क्या है, कमेंट सेक्शन पे आप कमेंट करके बताइएगा कि आपने कितने क्वेश्चन करेक्ट किए हैं। एक एक स्टूडेंट के कमेंट देखे जाते हैं कि आप क्या रिस्पॉन्स दे रहे हैं, कितने क्वेश्चन आप करेक्ट कर पा रहे हैं, जिससे कि मुझे एनालिसिस हो पाएगा कि आपकी प्रिपरेशन कैसे चल रही है। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ कि निम्न में से किसका प्रयोग जो कि प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में नहीं किया गया था। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में किसका प्रयोग नहीं किया गया था, ये आपसे पूछा गया है। तो फर्स्ट जनरेशन, फर्स्ट जनरेशन में अगर हम देखें कि किसका प्रयोग जो है नहीं किया गया था, ये आपसे पूछा गया है। तो देखिए फर्स्ट जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब का किया गया था, आप सभी को पता है। कार्ड्स का किया गया था, पंच्ड पेपर का किया गया था, but magnetic core, magnetic core का अगर हम देखें कि प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयोग नहीं किया गया था। ठीक है, मैग्नेटिक कोर का प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयोग नहीं किया गया था और यही आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रोम जो होता है आपका रीड ओनली मेमोरी, जिसका फुल फॉर्म होता है, तो रोम का फुल फॉर्म याद रखिएगा रीड ओनली मेमोरी। ये किसके बने होते हैं, मैग्नेटिक कोर के, माइक्रो प्रोसेसर के, या फोटो इलेक्ट्रिक कोशिका द्वारा, या फ्लॉपी डिस्क द्वारा। रोम जो होते हैं किसके बने होते हैं, रोम किसके बने होते हैं, रीड ओनली मेमोरी इसका होता है फुल फॉर्म। रोम बने होते हैं मैग्नेटिक कोर के द्वारा। किसके द्वारा बने होते हैं रोम, तो रोम बने होते हैं मैग्नेटिक कोर के द्वारा। यही आपको आंसर करना था कि रोम किसके बने होते हैं, मैग्नेटिक कोर के द्वारा बने होते हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि कंप्यूटर के अंतर्गत प्रयोग किए जाने वाला जो शब्द है एस सी आई, ये किससे संबंधित है आपका? एस सी आई जो शब्द है इसका फुल फॉर्म क्या होता है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है आप कमेंट करके बताइएगा कि इसका फुल फॉर्म क्या होता है। देखिए कंप्यूटर के अंतर्गत प्रयोग किया जाने वाला शब्द जो है एस सी आई, यह किससे संबंधित है, ये आपको आंसर करना है। यह किससे संबंधित है, स्टोरेज से रिलेटेड है, नेटवर्क डेटा ट्रांसफर से रिलेटेड है, की स्ट्रोक से रिलेटेड है, पिक्चर रेजुलेशन से रिलेटेड है। एस सी आई है आपका स्टोरेज से रिलेटेड। किससे रिलेटेड है, स्टोरेज से रिलेटेड शब्द है आपका एस सी आई। जैसे कि वी एल एस आई होता है, very large scale integration, very large scale integration, उसी तरह से आपका एस सी आई है। इसका फुल फॉर्म क्या होगा आप कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, आप सभी के कमेंट चेक किए जाते हैं, आप कमेंट करके जरूर बताइए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा, प्रिंटर की गति की गणना हेतु निम्नलिखित में से किस इकाई का प्रयोग किया जाता है? प्रिंटर की गति की गणना हेतु किसका प्रयोग किया जाता है, सी पी एम का, डी पी आई का, पी पी एम का या बीट का? किसका प्रयोग किया जाता है प्रिंटर की गति की गणना के लिए?
प्रिंटर की गति की गणना के लिए अगर हम देखें किस इकाई का प्रयोग किया जाता है, तो ये किया जाता है आपका किसका, पीपीएम का। किसका किया जाता है, पीपीएम। ठीक है, प्रिंटर की गति, प्रिंटर की गति की गणना के लिए किस इकाई का प्रयोग किया जाता है, तो पीपीएम का प्रयोग किया जाता है। पीपीएम का प्रयोग किया जाता है प्रिंटर की गति की गणना के लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लैन कार्ड का अन्य नाम क्या होता है? एनआईसी, नेटवर्क कनेक्टर, मॉडेम या इंटरनेट कार्ड। इसका अन्य नाम क्या होता है आपके दिए गए ऑप्शंस में से? लैन कार्ड का अन्य नाम क्या होता है, तो इसका अन्य नाम होता है एनआईसी। इसका अन्य नाम क्या होता है लैन कार्ड का, तो आप सभी का राइट आंसर है एनआईसी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एनआईसी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा केबल जो डाटा को तीव्र गति से स्थानांतरण करता है? डाटा को तीव्र गति से स्थानांतरण कौन सा करता है? समाक्षीय केबल, ऑप्टिक फाइबर केबल या ट्विस्टेड पेयर केबल या यूटीपी केबल। कौन सा आपके इनमें से जो डेटा को तीव्र गति से स्थानांतरित करता है? तो ऑप्टिकल फाइबर। ऑप्टिकल फाइबर जो केबल होती है ना, ऑप्टिकल फाइबर केबल, ये डेटा को क्या करती है, डेटा को बहुत ही ज़्यादा स्पीड से तीव्र गति से स्थानांतरित करती है, ऑप्टिकल फाइबर केबल। क्लियर है आप सभी को? ऑप्शन बी आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्कैनर से संबंधित कौन सा है आपके इनमें से? लेजर, ट्वेन, कॉटरेज, मीडिया, कौन सा इनमें से स्कैनर से संबंधित शब्द है आपका? स्कैनर से संबंधित शब्द आपका इनमें से कौन सा है दिए गए ऑप्शंस में से? क्या हो जाएगा राइट आंसर? We answer आप सभी का करेक्ट आंसर है। स्कैनर से संबंधित पद इनमें से कौन सा है? तो आप सभी का राइट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, कौन सा डिवाइस कि, किसी कागज पर पेंसिल या पेन के चिन्ह की उपस्थिति को जांचती है? कागज या पेन, पेंसिल, कागज पर किसी पेंसिल या पेन के चिन्ह की उपस्थिति को जांचती है, कौन सी इनमें से डिवाइस? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। आप सभी अगर कोई, आप सभी अगर कोई ऑफलाइन एग्ज़ाम देते हैं जो आपको मिलती है, क्या ओ एम आर सीट मिलती है ना, आप उसमें क्या करते हैं, आप उसमें सर्कल करते हैं ना, सर्कल करते हैं, तो ये कैसे, कौन सी डिवाइस होती है जिसके थ्रू आपके जो आंसर चेक होते हैं, किसके थ्रू आंसर चेक होते हैं? तो यही तो है आपका optical mark reader, optical mark reader. C answer आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सी आंसर आपका राइट आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा, कौन सा एक इनपुट डिवाइस नहीं है? बहुत ही आसान सा प्रश्न है कि कौन सा एक इनपुट डिवाइस नहीं है? Mouse, keyboard, monitor, pen. Input device, देखिए इनपुट डिवाइस क्या होता है? इनपुट डिवाइस वह होता है जिसमें कि, जिसके थ्रू आप कोई भी इनपुट देते हैं, कोई भी आप इनपुट, कोई भी डाटा आप इंटर करते हैं, वो होता है आपका इनपुट डिवाइस। जैसे कि आप माउस के थ्रू, माउस के थ्रू आप अपना कार्य जो है एक तरह से इनपुट के लिए करते हैं, कीबोर्ड से भी आप अपना कार्य इनपुट देते हैं, ठीक है, पेन के थ्रू आप इनपुट देते हैं, पर जो आपका मॉनिटर है, मॉनिटर मॉनिटर इनपुट डिवाइस नहीं है आपका, ठीक है, मॉनिटर जो है इनपुट डिवाइस नहीं है, क्योंकि इसके थ्रू आपको क्या मिलता है, आउटपुट मिलता है। जो भी आप इनपुट देंगे उसका एक तरह से आपके प्रोसेस होगा, फिर वो आपके आउटपुट में चेंजेस होगा, तो वो आपको आउटपुट मिलता है। तो इनपुट, आपके इनपुट डिवाइस क्या होती है और आउटपुट डिवाइस क्या होती है, तो इससे आपको एक क्लियर हो गया कि मॉनिटर जो है एक आउटपुट डिवाइस है। मॉनिटर क्या है आपका, एक आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि आप किसी उत्पाद को मोबाइल द्वारा क्रय करते हैं तो इस लेन देन को क्या कहा जाता है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है कि अगर आप कोई भी प्रोडक्ट को मोबाइल के द्वारा क्रय करते हैं, परचेस करते हैं, तो इस लेन देन को क्या कहा जाएगा? वेब कॉमर्स कहा जाएगा, ई कॉमर्स कहा जाएगा, एम कॉमर्स कहा जाएगा या मोबाइल क्रय कहा जाएगा। देखिए डी ऑप्शन पे मत जाइएगा, ऐसा नहीं है। यहाँ पे अगर हम देखें तो इसे हम क्या कहते हैं, ई कॉमर्स। ई कॉमर्स आपका राइट आंसर हो जाएगा। इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स, इलेक्ट्रॉनिक तरीके से कोई आप अगर आप करते हैं, कोई भी परचेस करते हैं, कोई भी व्यापार से रिलेटेड अगर हम देखें, ये एक शब्द है इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स, ठीक है, जिसमें अगर हम देखें कि किसी उत्पाद को अगर मोबाइल द्वारा आप क्रय करते हैं तो इस लेन देन को इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स कहा जाता है। क्लियर है। चल नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा, किसी नेटवर्क से कंप्यूटर को संलग्न करने पर कौन सा एड्रेस दिया जाता है? System address, S by S I D, process I D या I P address. देखिए किसी नेटवर्क को अगर कंप्यूटर से संलग्न कम, किसी नेटवर्क से कंप्यूटर को आप अगर ऐड करते हैं तो कौन सा एड्रेस दिया जाता है? तो ये एड्रेस होता है आपका आईपी एड्रेस, आईपी एड्रेस होता है, ठीक है। किसी नेटवर्क से अगर आप कंप्यूटर को ऐड करेंगे तो इसमें आपको क्या मिलता है, एक आईपी एड्रेस मिलता है। यही आपको बताना था, आईपी एड्रेस, ठीक है। आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से। नेक्स्ट है डायरेक्ट एक्स क्या है आपके इनमें से? कंप्यूटर पार्ट है, सॉफ्टवेयर है, यूजर इंटरफेस है या केबल है आपके, या केबल है आपका, क्या है आपका ये? तो डायरेक्ट एक्स अगर हम देखें तो एक सॉफ्टवेयर है। डायरेक्ट एक्स क्या है आपका, एक सॉफ्टवेयर है, ठीक है। डायरेक्ट एक्स क्या है आपका, एक सॉफ्टवेयर है। थोड़ा सा मैं स्पीड के साथ कर रहा हूँ जिससे कि आप सभी ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर पाए। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मेरी स्पीड ज़्यादा है तो आप वीडियो को पॉज करके आंसर खुद से कर सकते हैं, ठीक है। तो आपका राइट आंसर है डायरेक्ट एक्स क्या है आपका, तो आपका एक सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट है कि कंप्यूटर द्वारा जो प्रारंभिक क्रियाएं कार्यान्वित की जाती हैं, गणितीय क्रिया द्वारा, लॉजिकल क्रिया द्वारा या स्टोरेज तथा संबंधित क्रिया द्वारा या उपयुक्त एबीसी। देखिए जो कंप्यूटर द्वारा प्रारंभिक क्रियाएँ जो होती हैं वो कार्यान्वित की जाती हैं किसके द्वारा, तो ये अगर हम देखें ना तो ये आपके किसके द्वारा की जाती हैं, तो गणितीय क्रियाओं द्वारा भी होगा, लॉजिकल क्रिया द्वारा भी होगा और स्टोरेज तथा संबंधित क्रिया द्वारा। तो उपयुक्त एबीसी इन सभी के द्वारा, उपयुक्त एबीसी इन सभी के द्वारा, कंप्यूटर द्वारा जो प्रारंभिक क्रियाएँ कार्यान्वित की जाती हैं वो इन सभी के द्वारा की जाती हैं। डी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से। क्लियर आप सभी को। नेक्स्ट है सर्वप्रथम पंच कार्ड का आविष्कारक कौन थे आपके?
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ सकता है आपके एग्जाम में, छप सकता है आपका ये क्वेश्चन कि सर्वप्रथम पंच कार्ड के आविष्कारक कौन थे आपके? पंच कार्ड के आविष्कारक कौन थे? तो याद रखिएगा, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, हरमन होलेरिथ। हरमन होलेरिथ थे आपके पंच कार्ड के आविष्कारक। डी आंसर आप सभी का राइट आंसर है। हरमन होलेरिथ थे आपके पंच कार्ड के आविष्कारक, तो डी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। पीसी की वर्ड लेंथ कितनी होती है? पीसी की वर्ड लेंथ फोर बिट्स होती है, एट बिट्स होती है, सिक्सटीन बिट्स या सिक्सटी फोर बिट्स। इसकी वर्ड लेंथ कितनी होती है आपसे पूछा गया है, तो इसकी वर्ड लेंथ होती है एट बिट्स। इसकी वर्ड लेंथ कितनी होती है ये आपसे पूछा गया, इसकी वर्ड लेंथ होती है एट बिट्स। क्लियर आप सभी को? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा, किसमें डाटा और निर्देशों को इनपुट डिवाइस के माध्यम से स्वीकार किया जाता है? डाटा और निर्देशों को इनपुट डिवाइस के माध्यम से किसमें स्वीकार किया जाता है? पीसी प्रणाली, रोम में, रैम में या मॉनिटर में? किसमें डाटा और निर्देशों को इनपुट डिवाइस के माध्यम से स्वीकार किया जाता है? तो अगर हम देखें तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, पीसी प्रणाली। क्या हो जाएगा? पीसी प्रणाली, जिसमें कि डेटा और निर्देशों को इनपुट डिवाइस के माध्यम से स्वीकार किया जाता है। क्लियर है आप सभी का? ऑप्शन फर्स्ट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा डाटाबेस का मुख्य अवयव है? फील्ड, रिकॉर्ड, डाटाबेस फाइल या सभी? मुख्य अवयव डेटाबेस का कौन सा आपके इनमें से कौन सा डेटाबेस का मुख्य अवयव है? तो अगर हम देखें तो फील्ड भी है, रिकॉर्ड भी है, डेटाबेस फाइल भी है, ये सभी हो जाएंगे। ये सभी डेटाबेस के मुख्य अवयव हैं। फील्ड, रिकॉर्ड, डेटाबेस फाइल, ये सभी क्या हैं? डेटाबेस के मुख्य अवयव हैं। फील्ड, रिकॉर्ड, डेटाबेस, फाइल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आईपी एड्रेस मुख्यतः कितने प्रकार का होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका कि आईपी एड्रेस जो होता है कितने प्रकार का होता है? आईपी एड्रेस कितने प्रकार का होता है? तो इसके जो टाइप्स होते हैं ना, थ्री टाइप्स होते हैं। आईपी एड्रेस जो होता है मुख्यतः कितने प्रकार का होता है अगर आपसे पूछा जाए तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। सी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर है, तीन प्रकार के होते हैं। तो आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से ऑप्शन सी। देखिए बेसिकली अगर हम देखें आईपी एड्रेस मुख्यतः अगर हम पूछा जाए तो दो ही होते हैं, पब्लिक और प्राइवेट। बट एक स्थिर जैसे कि स्टैटिक हो गया, फिर आपके डायनेमिक हो गया, इस तरह से अगर हम देखें तो आपको कहीं कहीं पे चार प्रकार भी इसके देखने को मिलते हैं। पर मुख्य रूप से अगर हम देखें तो आपके जो प्राइवेट और पब्लिक आईपी एड्रेस होते हैं, ठीक है। फिर इसके वर्जन्स अलग-अलग होते हैं, I P V six, I P V four, तो इस तरह से इसके वर्जन्स होते हैं, ठीक है। तो आप सभी के यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हार्ड डिस्क अगर हम देखें एक तृतीयक संग्रहण माध्यम है, एक द्वितीयक संग्रहण माध्यम है, प्राथमिक संग्रहण माध्यम है, या एक प्राथमिक और द्वितीयक संग्रहण माध्यम है। तो हार्ड डिस्क क्या होता है? देखिए हार्ड डिस्क की अगर हम बात करें, एक ये सेकेंडरी द्वितीयक, द्वितीयक संग्रहण माध्यम होता है। हार्ड डिस्क क्या होता है? द्वितीयक संग्रहण माध्यम होता है, ठीक है। आप सभी का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. Next है कि मेमोरी की संग्रह क्षमता व्यक्त की जाती है किसके द्वारा?
सेकेंड्स में, मेगाबाइट्स में, हर्ट्ज में या किलोमीटर में। तो मेमोरी की संग्रह क्षमता व्यक्त की जाती है किसके द्वारा? देखिए मेमोरी की संग्रह क्षमता जो होती है ना, आसान सा क्वेश्चन है, मेगाबाइट में व्यक्त की जाती है। किसमें व्यक्त की जाती है? क्योंकि ऑप्शन ऐसा दिया गया है मेगाबाइट। अगर यहीं पे आपके हो गया के किलोबाइट हो गया, ठीक है, गीगाबाइट हो गया, तो वो भी राइट आंसर हो जाता। पर यहाँ पे मेगाबाइट दिया गया है तो आपका दिए गए ऑप्शंस में से मेगाबाइट आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? कितने क्वेश्चन अभी आपने करेक्ट कर लिए हैं और टोटल आपको बताना है कि कितने आपने कर लिए हैं, ये कमेंट करके जरूर बताइएगा आप सभी। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा डिवाइस जो पीसी और टेलीफोन लाइन के मध्य लगाई जाती है? पीसी और टेलीफोन लाइन के मध्य कौन सी डिवाइस लगाई जाती है? तो ये होती है मॉडेम। मॉडेम का फुल फॉर्म होता है मॉड्यूलेटर डिमॉड्यूलेटर। याद रखिएगा पिछले वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन किया था, मॉड्यूलेटर डिमॉड्यूलेटर मॉडेम का फुल फॉर्म होता है। ठीक है, मॉडेम का फुल फॉर्म क्या होता है? मॉड्यूलेटर डिमॉड्यूलेटर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में सम्मिलित होता है application program, operating system program, package program या सभी। कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में शामिल होता है आपके इनमें से अगर हम देखें तो ये सभी हो जाएंगे। एप्लीकेशन भी होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम भी होता है, पैकेज प्रोग्राम भी होता है, तो ये सभी कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में शामिल होते हैं। ये सभी कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में शामिल होते हैं। डी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, कंप्यूटर विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? कंप्यूटर विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है दिए गए ऑप्शंस में से, तो आप सभी को आंसर करना है कि चार्ल्स बेबेज। चार्ल्स बेबेज को ही कहा जाता है कंप्यूटर विज्ञान का जनक। ठीक है, आप सभी का राइट आंसर है ऑप्शन बी। बी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि के I P S इकाई का प्रयोग निम्नलिखित में से किसकी गति मापने के लिए किया जाता है? किसकी गति नापने के लिए किया जाता है आपकी के I P S का उपयोग? प्रोसेसर की, डिस्क ड्राइव की, प्रिंटर की या माउस की? के I P S इसका जो प्रयोग किया जाता है प्रोसेसर, प्रोसेसर की गति को मापने के लिए किया जाता है। प्रोफेसर, प्रोसेसर, सॉरी, प्रोसेसर की गति को मापने के लिए किया जाता है के I P S इकाई का प्रयोग। ठीक है, आप सभी का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन फर्स्ट। फर्स्ट आंसर आप सभी ने करेक्ट आंसर किया होगा। ठीक है, हाँ बिल्कुल, किलो इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड इसका फुल फॉर्म होता है आपका। प्रोसेसर की गति मापने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है, किस डिवाइस का प्रयोग ग्राफिकल यूजर वातावरण में स्टैंडर्ड पॉइंटिंग डिवाइस के रूप में किया जाता है? स्टैंडर्ड पॉइंटिंग डिवाइस के रूप में एक पॉइंटिंग डिवाइस आपसे पूछा गया है। पॉइंटिंग डिवाइस अगर हम देखें, स्टैंडर्ड पॉइंटिंग डिवाइस माउस हो जाएगा आपका। स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड पॉइंटिंग डिवाइस के रूप में अगर हम देखें किसका प्रयोग किया जाता है, तो माउस का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, आप सभी के क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं आज के। कितने क्वेश्चन आपने करेक्ट किए कमेंट करके बताइएगा।
जिससे कि मुझे एनालिसिस हो पाए कि आप सभी की प्रिपरेशन कैसे चल रही है। तो आपने 25 में से कितने क्वेश्चन करेक्ट किए हैं आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। और वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप सभी सपोर्ट करेंगे, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तो आपको और भी ऐसे ही सेशन मिलते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.